नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। 2024 लोकसभा चुनावों की सियासी बिसात बीत चुकी है, जहां एक तरफ rahul gandhi bharat jodo yatra में व्यस्त है तो वहीं दूसरी तरफ congress party के नेता shashi tharoor ने एक ऐसा बयान दिया है जो कि congress party और rahul gandhi के लिए मुश्किलें बढ़ा सकता है। दरअसल उन्होंने ये दावा किया है कि 2024 लोकसभा चुनाव में BJP एक बार फिर सत्ता पर काबिज होगी। 2024 में BJP सरकार बनने की भविष्यवाणी shashi tharoor की ओर से की गई है। हालांकि इसी के साथ congress party के नेता ने यह भी कहा है कि इस बार BJP को कम से कम 50 सीटों का नुकसान होगा, ये भी shashi tharoor की ओर से कहा गया है। तो एक तरफ rahul gandhi bharat jodo yatra निकाल रहे हैं, मकसद यही है कि इस यात्रा के जरिए 2024 में congress party के लिए एक माहौल तैयार किया जाए, लेकिन कैसे उन्हीं की पार्टी के नेता के पैरों पर कुल्हाड़ी मारने का काम कर रहे हैं। जिस तरीके से shashi tharoor का बयान सामने आया है, उन्होंने दरअसल ये बड़ा दावा कर दिया है कि 2024 चुनावों में BJP सरकार बनेगी, ये भविष्यवाणी उनकी तरफ से की गई है। हालांकि इसी के साथ-साथ उन्होंने तमाम बातें भी कही हैं। उन्होंने ये कहा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में BJP के लिए 2019 जैसा प्रदर्शन करना असंभव होगा। आगामी आम चुनाव में पार्टी अपनी मौजूदा 50 सीटें हार सकती हैं, ये दावा shashi tharoor की ओर से किया गया है। आ, पहले ही BJP कई राज्यों में सत्ता गंवा चुकी है। उन्होंने ये भी कहा कि 2019 के वक्त BJP का परफॉर्मेंस काफी अच्छा था, वो तमाम राज्यों में चुनाव जीत रही थी, लेकिन इस बार उन्होंने कई राज्यों में सत्ता गंवाई है। अब लोकसभा चुनाव में भी BJP बहुमत तो हासिल नहीं कर पाएगी, लेकिन हाँ इतना जरूर है कि वो 2024 में सत्ता पर काबिज हो जाए। shashi tharoor शुक्रवार को दरअसल केरल साहित्य महोत्सव में, आ, उनकी तरफ से ये तमाम बातें कही गई हैं। आपको ये बता दें कि जब से congress party में राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव हुआ है, चूंकि, आ, उम्मीदवार shashi tharoor भी थे मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ-साथ, लेकिन shashi tharoor को हार का मुंह देखना पड़ा और मल्लिकार्जुन खड़गे को congress party का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया गया। और उसके बाद से लगातार हम देख रहे हैं कि shashi tharoor के बयान कहीं ना कहीं आ, बदल रहे हैं। कुछ ऐसे बयान सामने आए हैं जो कि साफ तौर पर ये बताते हैं कि shashi tharoor कहीं ना कहीं congress party की अब, आ, आलोचना करने पर उतर आए हैं। क्या congress party, आ, को लेकर वो नाराजगी अपनी जाहिर कर रहे हैं, आलाकमान से नाराज हैं, ये भी सवाल है, क्योंकि rahul gandhi, आ, 3000 किलोमीटर की bharat jodo yatra निकाल रहे हैं। अभी ये यात्रा कश्मीर पहुंचने वाली है और आपको ये बता दें कि shashi tharoor अब तक इस bharat jodo yatra में नजर नहीं आए हैं।
ये यात्रा जिस भी राज्य में गई है, तमाम बड़े नेता rahul gandhi के साथ कदम से कदम मिलाते नजर आए, लेकिन shashi tharoor इस यात्रा में दिखाई नहीं दिए हैं, ये भी बड़ा सवाल है। और हाल ही में जिस तरीके से congress party के ये सांसद shashi tharoor ने प्रधानमंत्री Narendra Modi की कई मौकों पर तारीफ की है, आ, उनकी तरफ से ये कहा गया था प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ करते हुए कि वो एक डायनामिक व्यक्ति हैं, ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई थी। उन्होंने बहुत कुछ ऐसा किया है जो राजनीतिक नजरिए से काफी कम देखने को मिलता है। उन्होंने BJP द्वारा विधानसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश सहित चार राज्यों में मिली जीत का क्रेडिट भी प्रधानमंत्री Narendra Modi को ही दिया था। तो shashi tharoor भी ये मानते हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi एक डायनामिक व्यक्ति हैं और जो कि राजनीति में ऐसे लोग जो हैं वो बहुत कम देखने को मिलते हैं, यानी खुलकर वो प्रधानमंत्री Narendra Modi की तारीफ कर चुके हैं। जिस तरह से उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, गोवा, पंजाब, मणिपुर में विधानसभा चुनाव हुए, उसमें जाहिर तौर पर congress party की हार हुई। इस पर भी उनकी प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं। और shashi tharoor की ओर से सवाल जब उनसे ये भी पूछा गया था कि bharat jodo yatra में जो लोगों की तादाद इतनी ज्यादा बढ़ रही है, क्या वो मतों में तब्दील होगी, तो उन्होंने साफ तौर पर यह कहा था कि bharat jodo yatra को ये कामयाबी जरूर मिली है कि उनके साथ इतने लोग चल रहे हैं, लेकिन चुनौती बड़ी है कि क्या ये लोग मतों में तब्दील हो पाएंगे। ये चुनौती shashi tharoor की ओर से भी स्वीकार की गई है कि हाँ, इतना जरूर है कि ये क्या मतों में तब्दील हो पाएंगे लोग, ये बड़ा सवाल है। तो इस तरीके से shashi tharoor के लगातार एक के बाद एक बयान सामने आ रहे हैं। लोगों का ये भी कहना है कि अगर कांग्रेस आलाकमान उन्हें राष्ट्रीय अध्यक्ष बना देती shashi tharoor को, तो आज उनके इस तरह के बयान नहीं आते। आज वो ये नहीं कहते कि 2024 में BJP जो है वो सरकार बनाएगी। प्रधानमंत्री Narendra Modi एक डायनामिक व्यक्ति हैं, वो तमाम राज्यों में जीत का क्रेडिट प्रधानमंत्री Narendra Modi को देते हैं। वो साफ कहते हैं कि राजनीति में ऐसे लोग बहुत कम देखने को मिलते हैं। तो लोगों का ये कहना है कि shashi tharoor की ये नाराजगी है कांग्रेस आलाकमान से, जिसकी वजह से इस तरह के बयान जो हैं वो देखने को मिल रहे हैं। क्या कुछ shashi tharoor की ओर से इस केरल साहित्य महोत्सव में राजनीति पर जो बयान उनका दिया गया है उसमें कहा है, आपको बताते हैं कि shashi tharoor ने ये कहा है कि 2019 के लोकसभा चुनाव में BJP ने कितना अच्छा प्रदर्शन किया था। हरियाणा, गुजरात, राजस्थान, बिहार, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में BJP ने शानदार प्रदर्शन किया था। पश्चिम बंगाल में भी पार्टी ने 18 सीटें जीती थी, लेकिन 2024 में BJP के लिए पिछले चुनाव के जैसा प्रदर्शन करना असंभव है, ये जरूर shashi tharoor की ओर से कहा गया है। लोकसभा चुनाव में BJP बहुमत भी हासिल नहीं कर पाएगी, लेकिन वो सत्ता पर काबिज जरूर हो जाएगी, ये दावा shashi tharoor की ओर से किया गया है।
BJP को नुकसान होगा तो विपक्ष को फायदा होगा, ये भी shashi tharoor की ओर से कहा गया है। 2019 में चुनाव से तुरंत पहले पुलवामा और बालाकोट हमलों ने BJP को जीत दिलाने में अहम भूमिका निभाई, ये shashi tharoor का दावा है। लेकिन आपको ये बता दें कि पुलवामा और बालाकोट हमलों में जिस तरह से BJP, जिस तरह से प्रधानमंत्री Narendra Modi की सरकार ने एक्शन लिया है, जिस तरह से पूरी स्थिति को संभाला था, लेकिन वहीं congress party, जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया है कि कहीं ना कहीं अपने ही पैरों पर कुल्हाड़ी मारने का काम करती आई है, फिर चाहे वो सेना को लेकर दिया गया बयान हो, फिर चाहे वो सर्जिकल स्ट्राइक और एक एयर स्ट्राइक के सेना से सबूत मांगने की बात हो, या फिर भारतीय सेना का दरअसल चीनी सैनिकों से जब भी भिड़ंत हुई है, भारतीय सैनिकों का अपमान congress party की ओर से किया गया है। जिस तरह से Modi सरकार की आलोचना congress party करती है, लेकिन तमाम ऐसे मुद्दे जिन पर कहीं ना कहीं जनता की राय जो है वो अलग होती है, लेकिन congress party उन मुद्दों पर अपनी राय जो रखती है वो जाहिर तौर पर जनता को सही नहीं लगती है, उसका खामियाजा congress party को चुनावों में भुगतना पड़ता है। तो तमाम चीजें हैं कहीं ना कहीं जिसका आकलन देश की जनता चुनावों के वक्त करती है। लेकिन congress party के सांसद shashi tharoor का जो ये बयान सामने आया है कि अपने आप में हैरान करता है कि क्या shashi tharoor के ये बदलते सुर congress party की मुश्किलें बढ़ाएंगे, क्योंकि एक तरफ bharat jodo yatra rahul gandhi निकाल रहे हैं, जहां वो congress party जिस तरह से बिखर रही है, जिस तरह से टूट रही है, उसे जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। भले ही वो bharat jodo yatra निकाल रहे हों, लोगों का साथ पाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन उन्हीं की पार्टी के नेता, उन्हीं की पार्टी के जो सांसद हैं वो इस तरह से साफ तौर पर ये कह रहे हैं कि 2024 में BJP की ही सरकार बनेगी। ये भविष्यवाणी उनकी तरफ से की गई है। हालांकि देखना ये होगा कि चुनाव आते आते shashi tharoor जो है वो कितने हमलावर कांग्रेस पर नजर आते हैं या फिर BJP पर नजर आते हैं, क्योंकि अभी तक जो उनकी प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं, अभी तक shashi tharoor के जो बयान कह सकते हैं कि कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव के बाद सामने आए हैं, वो कहीं ना कहीं सवाल उठा रहे हैं कि shashi tharoor आ, क्या कांग्रेस आलाकमान से नाराज हैं, क्या rahul gandhi सोनिया गांधी से नाराज हैं। जिस तरीके से राष्ट्रीय अध्यक्ष उन्हें नहीं बनाया गया, जिस तरह से उनके बयानों में लगातार इस तरह का बदलाव देखने को मिल रहा है, जहां वो खुलकर प्रधानमंत्री की तारीफ कर रहे हैं, जहां वो खुलकर ये बात कह रहे हैं कि 2024 में BJP की सरकार बनेगी, ये भविष्यवाणी कर रहे हैं, वो भी तब जब rahul gandhi लगातार bharat jodo yatra निकाल रहे हैं और यात्रा अब कहीं ना कहीं समापन की ओर पहुंच चुकी है। लेकिन इस तरीके के बयान, अब इस पर congress party की क्या प्रतिक्रिया सामने आएगी ये देखना होगा। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें।